एशिया कप के टीम की घोशडा के साथ ही गिल और इशान किशन को मिली चेतावनी कप्तान रोहित ने कहा कुछ ऐसा सुने इशान किशन के साथ गिल को भी लगा जटका अब नहीं कर पाएंगे पोजेशन की बहाने बाजी वहीं पत्रकार के सवालों का जवाब देते हुए कोहली के लिए कहा कुछ ऐसा जिसने जीत लिया सभी का दिल तो कोहली से लेकर गिल तक पर प्रेस कॉन्फरेंस में क्या कुछ कहा कप्तान रोहित ने बताएंगे आपको इस वीडियो में इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें हमारे साथ लंबे इंतिजार और काफी जद्दो जहित के बाद आखरकार भारती सेलेक्टर्स ने दिल्ली में प्रेस कॉंफरेंस कर सोमवार को टीम का एलान किया जिसमें पत्रकारों का जवाब देने के लिए रोहित शर्मा भी मौजूत रहे ऐसे में BCCI के द्वारा आयोजित इस प्रेस कॉंफरेंस में एक समय ऐसा भी आया जब भारती कप्तान ने जवाब देते हुए अपना आपा खो दिया हलांकि उन्होंने सवाल पूछने वाले पत्रकार को कुछ नहीं कहा लेकिन उनके गुस्ते का शिकार हुए शान किशन और शुकमंगिल दरसल आपको बता दें कि चल रहे प्रेस कॉंफरेंस के दोरान एक पत्रकार ने रोहित से बल्लेबासों की पोजेशन को लेकर सवाल किया जो की काफी हद तक शान किशन के उपर ही पूछा गया था जिसका जवाब देते हुए रोहित ने कहा कि हम मैच की सुबह उठकर किसी बल्लेबास को ये नहीं कहते कि आज आप यहां बल्लेबास दी करेंगे उनको कई साल पहले ही ये साफ तोर पर कह दिया गया है कि टीम को जिस पोजेशन पर आपकी जरूरत होगी वहाँ पर जाकर आपको बल्लेबास दी करनी पड़ेगी चाहें वो उपनिंग की हो या निचले क्रम पर बल्लेबास दी करने की आपको जहां ठीम चाहेगी बल्लेबास दी वहीं करनी पड़ेगी ऐसे मैं आपको बता दें कि ये कयास लगाये जा रहे थे कि चुकि इशान किशन लगातार वेस्टटन्डीज्स के दोरे पर और उपणिंग करते नज़र आ रहे थे तो हो सकीक तो ऐशियर कब के दोरान भी लगातार शायद ऐशिय अपके दोरान उपणिंग करते देख सकते हैं और श्रिय सयर की कैर मौजूदकी में रोहित या कोहली चौथे नंबर पर बल्ले बाजी करते दिखने वाले हैं लेकिन अब जब अइयर फिट हो चुके हैं तो ऐसे में ये कायास लगने लगे हैं जहां उनके रेकॉर्ड्स कुछ खास नजर नहीं आ रहे हैं जिसको मद्य नज़ा रखकर ही इशान से जुड़ा ये सवाल पूछा गया था ऐसे में इसी प्रेस कॉन्फरेंस के दौरान एक समय ऐसा भी आया जब विराड से जुड़े सवाल पर रोहित शर्मा मजा की अंदाज में नज़र आए जिसका जवाब देते हुए रोहित ने कहा कि हम गेंदबासी कर लेंगे ऐसे में आपको बता दें कि रोहित ने जिस तरीके से आज प्रेस कॉन्फरेंस में खेलाडियों पर कॉन्फिडेंस दिखाते हुए जवाब दिया उसे देखकर यही उम्मीद लग रहे हैं कि भारत ना सिर्फ एशिया कप बलकी वॉल्ड कप में भी जीत हासल कर पाने में कामियाब हो जाएगी ऐसे में आपको बता दें कि एशिया कप की शुरुआत 30 अगस्त से शुरू होने वाला है जहां 13 मैच खेले जाएंगे जिसके शुरुआत के 4 मुकाबले तो पाकिस्तान में खेले जाएंगे वहीं बाकी बचे 9 मैच श्रलंग का होस्ट करेगा जिसमें भारत के सारे मैच के साथ प्ले आफ के भी मुकाबले शामिल रहने वाले हैं ऐसे में भले ही एशिया कप की शुरुआत 30 अगस्त से हो जाएगी लेकिन भारत अपना मुहीम 2 सितंबर से ही शुरू करेगा जहां उनका पहला ही मुकाबला पाकिस्तान के खिलाफ होगा जिसको हर हाल में भारती टीम जीतने को देख रही होगी और कैसे एशिया कप को अपने नाम कर पाने में काम्याब हो पाती है वैसे आपको क्या लगता है इस स्कोर्ड के साथ भारत इस बार का एशिया कप जीतने में काम्याब हो जाएगी हमें अपने जवाब कॉमेंट में जरूर बताईए और ऐसे ही शांदार खबरों के लिए सब्सक्राइब कर लिशे हमारे योट्यूब चैनल को